फूट सेफटी एक्ट के तहट गठित एडवाईजरी कमेटी 4 फूट सेफटी एक्ट जिला कांगरा की बैठ कमेटी के वाईस चेर्मेन सीमो जिला कांगरा डॉक्टर गुर्दर्शन गुपता की अधेक्ष्टा में आयोजित की गई हलां कि कमेटी के चेर्मेन डी सी कांगरा राकेश प्रजपती है लेकिन डी सी के आदेश पर सीमो ने बैठक की अत्यक्ष्टा की सीमो जिलाकांगरा डॉक्टर गुर्दर्शन गुपता जो की एडवाइजरी कमेटी के बाइस चेर्मेन हैं उन्होंने बताया कि बैठक में जल्चा की गई है कि किसी को फूड की गुनबतता या सुचता के बारे में कोई शिकायत है तो इस बारे फूड सेफटी ऑफिसर से स पर किया जा सकता है एक्ट में प्राप्धान है कि फूड सेफटी ऑफिसर शिकायत मिलने पर फूड की सेंपलिंग कर सकते हैं और फूड घटिय अपाय जाता है तो एडियम के पास शक्तियां है कि संबंदित ब्यक्ति पर कानूनी कारवाई की जा सकती है CMO ने कहा कि जिला कांगरा में कमेटी में 13 सदसे हैं लोगों को सेफ, हाईजिनिक और सेक्योर फूड मिले इसके लिए फूड सेफटी एक्ट पनाए गया है एक के तहत जो भी ब्यक्ति फूड हैंडिलिंग में शामिल है चाहे कमर्शियल हो या नोन कमर्शियल बेसिस पर ह उनके लिए रिजिस्ट्रेशन या लाइसेंसिंग करवाना अनिवारे हैं जिन लोगों का कमर्शियल फूड बिजनिस प्रतिवर्श 12 लाग रुपई से कम हैं उनके लिए सिर्फ रिजिस्ट्रेशन करवाना और जिनका टर्न ओवर 12 लाग से अधिक हैं उनके लिए लाइस और सुच्चता मानक अपनाने पड़ेंगे उसके बाद ही समबंदित ब्यक्ति का रेजिस्ट्रेशन या लाइसेंसिंग विभाग द्वारा की जाती है यह सभी प्रक्रिया ओनलाइन है उसके लिए लोगों को कारेले के चक्र काटनी की आपशक दाने ही है पूर सेफटी एक्ट के अंदर हर एक डिस्टिक में एक अडवाइजरी कमेटी फार पूर सेफटी एक्ट का प्रुविजन है इस कमेटी में जो थे हैं एजुकेशन डिपार्टमेंट से एगरिकल्चर से शिव स्प्लाई से बेपार मंडल से और जो हैल्थ पब्लिक हैल्थ स representatives हैं total 13 members हैं यह act जो है उनको safe hygienic secure food मिले इसके लिए enact किया गया है और act के मताबिक जो भी व्यक्ति जो food handling में involved है चाहे वो commercial basis पे है चाहे non commercial basis पे है उसके लिए registration करवाना या licensing करवाना यह अनिवारिया है जिस जिन व्यक्तियों का commercial food business बारा लाक पर साल से कम है उनके लिए सिर्फ registration करवाना mandatory है और जो जिनका turnover जो है business turnover बारा लाक से अधिक है उनके लिए licensing का वशक्ता है इस act में provision है कि जो भी व्यक्ति किसी भी food item को food food item means except for water and drugs पानी और दवाई के सिवाए कोई भी ऐसी वस्तू जो human consumption के लिए बनी है that is defined as food उनके लिए अपना routine annually medical check-up करवाना अबशक है उसको उस food establishment को minimal hygienic standards maintain करने पड़ेंगे तब ही उसको licensing और registration विवाग दोरा दी जाती है और यह परक्रिया जो है एक से पांच साल तक प्राप्त कर सकता है साथ में मीटिंग में यह भी डिसकस किया गया कि हर एक जिला में food safety officer है किसी को किसी के बारे में food की quality के बारे में गुनवत्ता के बारे में या hygiene के बारे में कोई शिकायत है वो food safety officer से contact कर सकते हैं एक के मताबिक food safety officer जो है वो empowered है कि वो food की sampling करेंगा और अगर उसमें substandard पाया जाता है या नार्म्स को फूड आइटम मीट नहीं करती है तो उसके मताबिक अद्रिक्त जिला दीश एडियम के पास power है उसके उपर उसके legal procedure से लेंगी और उसमें सक्त दड़ात्म कारवाई की जा सकती है